हेलो प्रेंड्स, एवरिटिंग नियो एक से चोटी सी फैमिली में मैं आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ मैं आपको थैंक यू, थैंक यू सो मज करना चाहता हूँ दोस्तों क्यूंकि जो टूगूड.com के स्कैम वाले वीडियो मैंने चैनल पर डाले थे उसे आपने बहुत सपोर्ट किया है तो थैंक यू सो मज उसे लाइक करके, शेयर करके, सबस्क्रेब करके, मुझे आपने जो सपोर्ट किया है ना, उसे मैं शब्दों में बयान ही कर सकता तो मैं आपको यही कहूंगा, थैंक यू सो मज यार, थैंक यू सो मज और अगर बोक्स में हमें ये ट्रेकर देखने को मिलता है जिसका डिजाइन कंप्रेटली चेंज है और उसे मी बैंट 2 से बहुत अप्रेड किया गया है जो मी बैंट 2 था उसमें सिर्फ 0.42 इंचेस का OLED डिस्पले था और जो ये मी बैंट 3 है इसमें 0.78 इंचेस का OLED टस्क्रिन दिया ग सर्टिफिकेशन मिला था एक मिटर पानी में आप 30 मिनिट तक उसे रख सकते थे मी बैंट 3 है जो 5 ATM सर्टिफिकेशन के साथ मिलता है इसका मतलब है 50 फिट तक आप इसे पानी में अंदर यूज कर सकते है मी बैंट 2 के स्ट्रैप में प्रॉब्लेम था स्ट्रैप का इंटर बॉक्स में आपको ट्रैकर चार्जिंग माउंट केबल मिलता है जो कि मी बैंट 2 के साथ आता था वैसा ही मुझे दिख रहा है सेम कॉलिटी का है सेम मठीरियल है और आपको बॉक्स में एक यूजर मैनियूल मिलता है जो कि इंगलिश में है उसमें आपको प्रॉडॉक का और भी बताया है किस प्रकार से स्ट्रैकर में ट्रैकर को लगाना है किस प्रकार से पहनना है किस प्रकार से स्मार्ट पॉन के साथ प्यार करना है किस प्रकार से उस ट्रैकर को यूज करना है किस प्रकार से स्ट्रैकर को निकालना है स्ट्रैकर से और किस प्रकार से चार्ज को यूज किया गया है और इससे बैटरी पिजनसी बढ़ जाती है अब बात करते हैं मी बैंट 3 मुझे 17 सुरुपे में कैसे मिला तो एमेजॉन पे का एक ओफर चल रहा है और किसी option के अंदर जाने के लिए left में swipe करना है अपडेट के बाद इसमें exercise का eco feature एड हुआ है किसी भी option को select करने के लिए आप capacity बटन का यस्तमाल कर सकते हैं उसे hold करके रखिए और ये select हो जाता है फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो informative लगा हो तो please एक like कर दीजिए thank you so much friends